Maybe I could
नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका अपने YouTube channel doctor HomoeoatHome में आपका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सभी खुश हैं, स्वस्थ हैं और अपना ख्याल रख रहे हैं और बहुत बहुत दिल से मुझसे जुड़े हुए हैं। तो आज का टॉपिक है PCOD. PCOD जैसी बीमारी के बारे में सुनते ही महिलाओं के मन में कई सवाल आते हैं, जैसे कि PCOD क्या होता है, PCOD होने के पीछे क्या-क्या कारण हैं, PCOD होने के बाद कैसे साइन और सिम्टम्स देखने को मिलते हैं और एट लास्ट PCOD जैसी बीमारी के लिए कौन-कौन सी Homeopathic मेडिसिन मार्केट में उपलब्ध है।
तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक PCOD. PCOD क्या होता है? What is PCOD? PCOD यानी पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ महिलाओं में होने वाली आम समस्या बन गई है। इस बीमारी में हार्मोन्स के कारण ओवरी में छोटी-छोटी सिस्ट यानी गांठें हो जाती हैं, कुछ इस तरह से जैसे इस वीडियो में दिखाई दे रही है। अब बात करते हैं PCOD होने के पीछे क्या-क्या कारण है। What is the causes of PCOD? वैसे तो किसी भी बीमारी की कोई एक खास ठोस वजह नहीं होती है, जैसे अनेक कारण मिलकर एक बीमारी की जड़ बन जाते हैं, वैसे ही PCOD होने के पीछे भी कई कारण हैं, जैसे खराब लाइफस्टाइल, खान-पान में लापरवाही, शारीरिक गतिविधि नहीं करना, पोषण तत्व ना लेना, वजन का तेज़ी से बढ़ना, अधिक इंसुलिन के कारण। अब बात करते हैं PCOD के क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं। What is the sign and symptom of PCOD? PCOD के बहुत से लक्षण हैं जिन्हें समय पर देखकर इस बीमारी को रोका जा सकता है, जैसे कि वजन का बढ़ना, अनियमित periods, शरीर पर एक्स्ट्रा बाल बढ़ना, मुहासे होना, स्किन का ऑयली होना, बालों का झड़ना, पेल्विक रीजन में दर्द होना, high blood pressure, imbalance in other hormones, tiredness, बांझपन, नींद ना आना, मूड का बदलते रहना, प्रॉब्लम इन कंसीविंग। तो ये सब थे PCOD के सिम्टम्स। तो अब हम बात करते हैं PCOD के लिए कौन-कौन सी Homeopathic मेडिसिन होती है। पहली Pulsatilla 200, सेकंड Calcarea carb 1 M, third Sepia 200, fourth Thuja 200। सबसे पहली हमारी जो दवाई है वो है Pulsatilla 200। Pulsatilla के जो पेशेंट्स होते हैं जनरली वो यंग गर्ल्स होती हैं और इनमें PCOD प्यूबर्टी के बाद या तो प्यूबर्टी से पहले होती है। इस मेडिसिन की 200 पावर आपको दो डोज सुबह सुबह खाली पेट दो दिन लेनी है।
सेकंड Homeopathic मेडिसिन है Calcarea carb वन एम। इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनमें ब्लीडिंग की मात्रा और ब्लीडिंग का duration periods के टाइम में बहुत ज़्यादा रहता है। Calcarea carb के जो पेशेंट्स होते हैं वो ओवरवेट होते हैं, साथ साथ में उनको पसीना बहुत आता है और साथ में ठंड बहुत ज़्यादा लगती है। ये सिम्टम अगर आप में है तो आप Calcarea carb वन एम की मेडिसिन के दो ड्रॉप सुबह सुबह खाली पेट दो दिन लगातार ले सकते हैं। तो हमारी थर्ड Homeopathic मेडिसिन है sepia टू हंड्रेड। Sepia के जो पेशेंट्स होते हैं उनको periods बहुत लेट या कम होते हैं, या तो periods अर्ली या तो बहुत ज़्यादा होते हैं और उनको अपने लोअर abdomen में पुलिंग sensation फील होता है, एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ होती है, एट लास्ट इनफर्टिलिटी। अगर ये सारे symptoms आपको देखने के लिए मिल रहे हैं तो आप sepia टू हंड्रेड पोटेंसी दो ड्रॉप सुबह शाम लगातार दो दिन तक खाने से पहले ले सकते हैं। तो हमारी फोर्थ मेडिसिन है thuja two hundred. Thuja patient को किसी भी तरह के एबनॉर्मल ग्रोथ के लिए दी जाती है, जैसे कि सिस्ट एक एबनॉर्मल ग्रोथ है। इसमें पेशेंट को लेफ्ट abdomen में पेन होता है और साथ में एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ। Thuja आपको दो ड्रॉप सुबह शाम दो दिन लगातार खाने से पहले लेनी है।
आप सभी सामने बैठे हैं, मेरी वीडियो देख रहे हैं। अगर आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी और यूज़फुल लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को सपोर्ट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए।
Maybe I could waste some time on you.